नमस्कार दोस्तों, मैं अर्चना PSSM Blessings परिवार से Sambhog se Samadhi ki aur पुस्तक के ऑडियो 11 में आप सभी का हृदय से स्वागत करती हूँ। आगे ओशो जी एक छोटी सी कहानी के माध्यम से समझाने का प्रयास करते हैं कि एक छोटा सा गांव था। उस गांव के स्कूल में शिक्षक राम की कथा पढ़ा रहा था और करीब-करीब सारे बच्चे सोए हुए थे। राम की कथा सुनते समय तो बच्चे ऐसे ही सो जाते हैं, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं, क्योंकि राम की कथा सुनते समय बूढ़े भी सो जाते हैं, तो बच्चे क्या, बच्चे तो सो ही जाएंगे और उसे जागकर सुनने का कोई अर्थ भी नहीं रह जाता। बच्चे सोए हुए थे और शिक्षक भी पढ़ा रहे थे, लेकिन कोई भी उसे अगर देखता तो कह सकता था कि वह भी सोया हुआ पढ़ा रहा है, क्योंकि राम की कथा उन शिक्षक को कंठस्थ थी। किताब सामने खुली थी, लेकिन किताब पढ़ने की उन्हें ज़रूरत ना थी, उनको सब कुछ याद था। यंत्र की भांति वो कहे चले जा रहे थे। शायद उनको यह भी नहीं पता हो कि वह क्या कह रहे हों। तोता को जैसे पता नहीं होता कि वह क्या कह रहा है, जैसे वो शब्दों को कंठस्थ कर लेता है, कुछ पता ही नहीं होता कि क्या बोल रहा है, वैसे ही वो शिक्षक बोले चले जा रहे थे। तभी अचानक एक सनसनी दौड़ गई पूरी कक्षा में। अचानक ही स्कूल का निरीक्षक आ गया। वह कमरे के भीतर गया। बच्चे तुरंत सजग होकर बैठ गए। शिक्षक भी सजग होकर पढ़ाने लगे। उस निरीक्षक ने कहा कि मैं कुछ प्रश्न पूछना चाहूँगा। चूँकि राम की कथा पढ़ाई जाती है, इसलिए राम से ही संबंधित कोई प्रश्न पूछूंगा। उसने बच्चों से एक सीधी सी सवाल पूछा पूछा कि बताओ, शिव का धनुष किसने तोड़ा? उसने सोचा कि बच्चों को तोड़-फोड़ की बात बहुत ज़्यादा याद रहती है, तो ज़रूर याद होगा कि किसने शिव का धनुष तोड़ा। तो इसके पहले कि कोई बोले, एक बच्चे ने हाथ हिलाया और खड़े होकर कहा, क्षमा करिए, मुझे नहीं पता कि किसने तोड़ा था।
एक बात तो निश्चित है कि मैं कह दूँ, पंद्रह दिन से मैं छुट्टी पर था, मैंने नहीं तोड़ा। और इसके पहले कि कोई मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाए, मैं साफ साफ कह देना चाहता हूँ कि धनुष का मुझे कुछ भी अता पता नहीं, मुझे कुछ भी पता नहीं कि यह धनुष किसने तोड़ा है। क्योंकि जब भी इस स्कूल में कोई चीज़ टूटती है तो सबसे पहले मेरे ऊपर दोषारोपण आता है। इसलिए मैं निवेदन करता हूँ कि मेरे ऊपर दोषारोपण ना हो, मैंने नहीं तोड़ा, मुझे इस धनुष के बारे में कुछ भी पता नहीं। निरीक्षक तो यह बात सुनकर हैरान रह गया। उसने सोचा भी ना था कि कोई यह उत्तर देगा। उसने शिक्षक की तरफ देखा। शिक्षक अपना बेत निकाल रहा था और उसने कहा, जरूर इसी बदमाश ने तोड़ा होगा, इसकी हमेशा की तरह आदत है और अगर यह नहीं तोड़ा तो ये खड़ा होकर क्यों बता रहा है कि मैंने नहीं तोड़ा। और वह निरीक्षक से कहा, आप इसकी बातों में मत आएं, यह लड़का शरारती है, स्कूल में सौ चीज़ें टूटे तो निन्यानवे चीज़ें यही तोड़ता है। तब वह निरीक्षक और हैरान हो गया। फिर उसने कुछ भी वहाँ कहना उचित न समझा। वह सीधा प्रधानाध्यापक के पास गया। जाकर उसने कहा कि यह घटना घटी, राम की कथा पढ़ाई जाती थी जिस कक्षा में, उससे मैंने पूछा कि शिव का धनुष किसने तोड़ा, तो एक बच्चे ने कहा कि मैंने नहीं तोड़ा, मैं पंद्रह दिन से छुट्टी पर था। और शिक्षक ने कहा कि ज़रूर इसी ने तोड़ा होगा, जब भी कोई चीज़ टूटती है तो यही जिम्मेदार होता है, इसके संबंध में क्या किया जाए। उस प्रधानाध्यापक ने कहा, इस संबंध में एक ही बात की जा सकती है कि अब बात को आगे ना बढ़ा जाए बढ़ाया जाए, क्योंकि लड़कों से कुछ भी कहना खतरा मोल लेना है, किसी भी क्षण हड़ताल हो सकती है, अनशन हो सकती है। अब जिसने भी तोड़ा होगा तोड़ा होगा, आप कृपया करके बातें बंद कर दें, क्योंकि दो महीनों में शांति चल रही है, दो महीनों से शांति चल रही है स्कूल में, अब उसे भंग करने की कोशिश मत करें। ना मालूम कितना फर्नीचर तोड़ डाला है इन लड़कों ने, हम चुपचाप देखते रहते हैं। स्कूल की दीवार टूट गई, हम चुपचाप देखते रहे, कुछ भी बोलना खतरनाक है, हड़ताल हो सकती है, अनशन हो सकती है, इसलिए हम चुपचाप देखने के सिवाय कुछ भी नहीं करते।
अब यह सुनकर निरीक्षक तो अवाक रह गया, वह तो आँखें फाड़े रह गया, कुछ भी बोल ना पाया। वह सीधा स्कूल की जो शिक्षा समिति थी उस अध्यक्ष के पास गया और जाकर स्कूल की हालत पूरी बताई कि राम की कथा पढ़ाई जाती है और बच्चा इस तरह से जवाब देता है और शिक्षक इस तरह से जवाब देता है और प्रधानाध्यापक कहता है, प्रधानाध्यापक कहता है कि जिसने भी तोड़ा होगा बात को रफा दफा करो, शांत कर दो, बात को आगे बढ़ाना ठीक नहीं, हड़ताल हो सकती है। अब आप इस विषय पर क्या कहेंगे? तो अब वो अध्यक्ष कहता है, ठीक ही तो कहता है प्रधानाध्यापक, किसी ने भी तोड़ा हो हम ठीक करवा देंगे, समिति की तरफ से ठीक करवा देंगे। आप फर्नीचर वाले को यहाँ भेज दें और ठीक करवा लें, इसकी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। किसने तोड़ा, सुधरवाने का उपाय करना चाहिए, सुधरवाना ज़्यादा ज़रूरत है, ज़रूरी है। जिसने भी तोड़ा होगा तोड़ा होगा। अब ये स्कूल का इंस्पेक्टर, ये जो निरीक्षक थे, इन्होंने ओशो जी को पूरी घटना स्कूल वाली बताई। तो ओशो जी इस घटना के माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि मनुष्य के अंदर जो कमजोरी है उस कमजोरी को वह स्वीकार नहीं करता। कमजोरी यह है कि जिस संबंध में हम कुछ भी नहीं जानते उस संबंध में हम ऐसा घोषणा करते हैं कि हम सब कुछ जानते हैं। वे कुछ भी नहीं जानते थे कि शिव का धनुष क्या है। इसको अगर स्वीकार कर लेते तो उनकी बेइज्जती हो जाती। वो अपने अज्ञान को स्वीकार नहीं करना चाहते थे, इसलिए इतनी आगे बातें बनाते चले गए। हर आदमी सोचता है कि हम जानते हैं, इसलिए वो जो भी उत्तर देता है वो इतना मूढ़तापूर्ण होता है, जैसे उस स्कूल में बच्चे ने दिए और बच्चे से लेकर के अध्यक्ष तक ने दिए कि हमको सभी कुछ पता है। उत्तर देने की कोशिश उनको मूढ़ता में लेकर चली गई। एक एक आदमी की ज़िंदगी बता रही है कि हम ज़िंदगी के संबंध में कुछ भी नहीं जानते, अन्यथा इतनी असफलता, इतनी निराशा, इतना दुख, इतनी चिंता।
क्यों होती? यही बात ओशो जी काम के संबंध में बताना चाहते हैं कि काम के संबंध में हम कुछ भी नहीं जानते। और अगर यह बात बोला जाए कि आप काम के संबंध में कुछ नहीं जानते तो लोग हैरान हो जाते हैं। वो मान ही नहीं सकते कि वो काम के संबंध में कुछ नहीं जानते। वो कहेंगे, लो जी, हमारे बच्चे पैदा हुए, पत्नी है, हम काम के संबंध में नहीं जानते, ऐसा कैसे हो सकता है? लेकिन ओशो जी कहते हैं, आप काम के अनुभव से गुजरे होंगे, लेकिन आप काम के संबंध में उतना नहीं जानते। जितना एक छोटा सा बच्चा जानता है उतना ही जानते हैं, उससे ज़्यादा आप कुछ भी नहीं जानते। अनुभव से गुजर जाना जान लेने के लिए पर्याप्त नहीं है। एक आदमी कार चलाता है, वह कार चलाना जानता है और हो सकता है हजारों मील कार चलाकर वह आ गया हो, लेकिन इससे यह कोई मतलब नहीं होता कि वह कार के भीतर के यंत्र और मशीन और उसकी व्यवस्था, उसके काम करने के ढंग के संबंध में कुछ भी जानता हो। वह यह कह सकता है कि मैं हजार मील चलकर आया हूँ कार से, मैं नहीं जानता हूँ कार के संबंध में, लेकिन कार चलाना एक ऊपरी बात है और कार की पूरी आंतरिक व्यवस्था को जानना बिल्कुल दूसरी बात है। आगे ओशो जी बताते हैं कि काम की शक्ति और काम की प्रक्रिया जीवन और जगत में सर्वाधिक रहस्यपूर्ण, सर्वाधिक गहरी और सबसे ज़्यादा मूल्यवान है। उसके संबंध में हम बिल्कुल चुप हैं जो सर्वाधिक मूल्यवान है, उसके संबंध में कोई भी बात नहीं की जाती। आदमी जीवन भर संभोग से गुजरता है और अंत तक भी नहीं जान पाता कि क्या था संभोग। जिन लोगों ने संभोग को जाना, उनको यह सूत्र उपलब्ध हुआ होगा कि अगर संभोग एक मिनट तक रुकेगा तो आदमी दूसरे दिन फिर संभोग के लिए लालायित हो जाएगा। अगर तीन मिनट तक रुक सके तो एक सप्ताह तक उसे काम की वह याद भी नहीं आएगी और अगर सात मिनट तक रुके तो तीन महीने के लिए काम से इस तरह मुक्त हो जाएगा कि उसकी कल्पना में भी, विचार में भी काम प्रविष्ट नहीं होगा। और अगर तीन घंटे तक रुक सके तो जीवन भर के लिए मुक्त हो जाएगा। जीवन में उसकी कभी कल्पना भी नहीं उठेगी। लेकिन सामान्यतः क्षण भर का अनुभव है मनुष्य का, तीन घंटे की कल्पना करनी भी मुश्किल है।
लेकिन तीन घंटे अगर संभोग की स्थिति में, उस समाधि की दशा में व्यक्ति रुक जाए तो एक संभोग पूरे जीवन के लिए काम से मुक्त करने के लिए पर्याप्त है। इतनी तृप्ति पीछे छोड़ जाता है, इतना अनुभव, इतना बोध छोड़ जाता है कि जीवन भर के लिए पर्याप्त हो जाता है। एक संभोग के बाद व्यक्ति ब्रह्मचर्य को उपलब्ध हो सकता है। एक क्षण से तीन घंटे तक संभोग की दशा ठहर सकती है, लेकिन कैसे? आगे ओशो जी बताते हैं कि आपको थोड़े से सूत्र कहता हूँ, उन्हें थोड़ा ख्याल में रखेंगे तो ब्रह्मचर्य की तरफ जाने में बड़ी यात्रा सरल हो जाएगी। संभोग करते क्षणों श्वास इतनी तेज होगी, संभोग का काल उतना ही छोटा होगा। श्वास जितनी शांत और शिथिल होगी, संभोग का काल उतना ही लंबा हो जाएगा। अगर श्वास को बिल्कुल शिथिल रहने का थोड़ा सा अभ्यास किया जाए तो संभोग को कितना ही लंबा किया जा सकता है। और संभोग के क्षण जितने लंबे होंगे उतने ही संभोग के भीतर से समाधि का जो सूत्र मैंने आपसे कहा, निरअहंकार भाव, समय शून्यता का भाव का अनुभव होने लग जाएगा। श्वास अत्यंत शिथिल होनी चाहिए। श्वास के शिथिल होने से ही संभोग की गहराई, अर्थ और नए उद्घाटन शुरू हो जाएँगे। और दूसरा सूत्र, संभोग के क्षण में ध्यान दोनों आँखों के बीच जहाँ योग आज्ञा चक्र बताता है, वहाँ अगर ध्यान हो तो संभोग की सीमा और संभोग को तीन घंटे तक बढ़ाया जा सकता है और एक संभोग व्यक्ति को सदा के लिए ब्रह्मचर्य में प्रतिष्ठित कर देता है, न केवल इस जन्म के लिए बल्कि अगले जन्म के लिए भी। ब्रह्मचर्य थोपा नहीं जा सकता, वह किसी गहरे अनुभव का फल है और वह अनुभव संभोग का ही अनुभव है। अगर वह अनुभव एक बार भी हो जाए तो अनंत जीवन की यात्रा के लिए काम से मुक्ति हो जाती है। तो दो बातें ओशो जी ने बताई उस गहराई के लिए। पहला, श्वास शिथिल हो जाए, इतनी शिथिल हो कि जैसे चलती ही नहीं, और ध्यान आज्ञा चक्र के पास हो, दोनों आँखें आँखों के बीच के बिंदु पर।
जितना ध्यान मस्तिष्क के पास होगा, उतने ही संभोग की गहराई अपने आप बढ़ जाएगी और जितनी श्वास शिथिल होगी, उतनी लंबाई बढ़ जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।